आपने एसिड या अमल शब्द पहले भी सुना होगा ये वो पदार्थ होते हैं जिनकी pH value साथ से कम होती है ये नीले लेटमस पेपर को लाल और Universal Indicator Solution यानि सार्वत्रिक सूचक विलेण या पेपर को उनकी शक्ति के अनुसार लाल या नारंगी रंग में बदल देते हैं एसिड्स सिंप्ली वो पदार्थ होते हैं जो जल में विघटेत होकर hydrogen ion या proton देते हैं आईए हम अपना विचार खटे फलों जैसे संत्रा नीमबू आदी से शुरू करते हैं कई खटे फलों का स्वात बड़ा ही जाना पहचाना होता है इनमें ये खटापन citric acid की उपस्थित के कारण होता है ये weak acid यानी तनु अमल है लोगों में एक बड़ा ही सामान ब्रहम है कि citric acid ही vitamin C है वास्तव में vitamin C ascorbic acid है ये खटे फल कीवी fruit में पाया जाता है लाल मिर्च में ascorbic acid बड़ी मातरा में होता है आप vinegar यानी सिर्के से जरूर परिचित होंगे ये ethenoic acid या acetic acid का एक तनु विलेन है खटे फलों की तरह सिर्के का स्वाद तीखा खटा होता है oxalic acid की high concentration यानी उच्च सांदरता के कारण रुबाब leaves यानी रेवत चीनी की पत्तियां जहरीली होती है हना की पालक, अजमूद या खुरासानी, अजवायन और प्याज नुमा पौधे में oxalic acid कम मातरा में पाया जाता है आईए cold drink की बोतल या can खोलते हैं जरूर आपके दिमाग में उससे उठने वाले बुलबुले आ रहे होंगे ये बुलबुले carbonic acid की वजह से उठते हैं cold drinks के उत्पादन के समय उसमें कारबन डाय ओक्साइड मिलाए जाने के कारण carbonic acid बनता है यहाँ पे आपके लिए एक challenge है आप जानते हैं कि carbon dioxide पानी में घुलके carbonic acid बनाती है क्या आप इस अभिक्रिया का रासानिक समय करण लिख सकते हैं वीडियो रोकिए और समय करण लिखने के बाद फिर शुरू कीजिए समय करण कुछ इस तरह है carbon dioxide और जल मिलके carbonic acid बनाएंगे समय करण में इस्तिमाल किये गए तीर के निशान पे ध्यान दीजिए विखटन की सीमा नियूनतम pH value को बनाए रखने में महत्वपून है हमारे शरीर की विशिष्ट pH value 7.41 है अगर protonों की सांदरता बहुत ज्यादा हो जाए तो खून की acidity यानि अमलियत अब बढ़ जाएगी कम pH value वाली medical condition को acidosis कहते हैं अगर protonों की सांदरता बहुत कम हो जाए तो खून की अमलियता कम हो जाएगी 7.45 pH value वाली medical condition को alkalosis कहते हैं अगर आप बहुत देर तक व्यायाम करते हैं तो आपकी मानस्पेशियों में एठन शुरू हो जाएगी ये एठन, lactic acid की उपस्थिति के कारण होती है ये acid मानस्पेशियों की कोशिकाओं को आवश्यक oxygen न मिलने के कारण बनता है दूद में lactose होता है और कुछ विशेश प्रकार की जीवानूओं की वजह से lactose का fermentation या किंडवन lactic acid में होता है इसके बाद lactic acid दूद की विशेश प्रोटीनों जैसे कैसीन के साथ अविक्रिया करता है lactic acid और curdleded casein मिलके दही और खटी क्रीम बनाते है तो संक्षेप में यहाँ पे हमने hydrochloric acid और sulfuric acid के अलावा अन्य कई तरह के अमलों के बारे में जाना इस तरह के बहुत से अमल हमारे रोज के खाने में हमारे शरीर के अंदर और दैनिक जीवन में पाई जा सकते है